अगर लड़ना है चुनाव तो बाला साहब ठाकरे के नाम पर नहीं, अपने बाप के नाम पर चुनाव लड़ो, अपने नाम पर चुनाव लड़ो। सुनवाई नहीं कराई। मोदी जी देखो कितने स्मार्ट निकले, सुनवाई भी हो गई, अलग अलग भी हो गए। जज लोया लोया बन जाते हैं, वरना जज आजकल बना हुआ है। जो एक बयान Sanjay Raut का आता है और सीधे सीधे एकनाथ शिंदे के गाल पर थप्पड़ मार देता है, उन नकली शिव सैनिकों के गाल पर थप्पड़ मार देता है। उन जबकि इन्होंने अपना खेल चलना शुरू कर दिया, भारतीय जनता पार्टी ने, राज्यपाल और इलेक्शन कमीशन ने भी अपना खेल चलना शुरू कर दिया है। गंदी राजनीति की शुरुआत भी देखिए कि किस तरह से होती है, एक इन मीडिया रिपोर्ट्स के द्वारा। ये वही गोदी मीडिया है, या तो उसने लीक की है ये खबर जानबूझ करके ये बताने के लिए कि बीजेपी का खेल शुरू हो चुका है, आज रात ही खेला हो जाएगा या कल रात तक खेला हो जाए, क्योंकि भाई चार चार फ्लाइट हैं और दुनिया भर की ये चीजें आपने रिपोर्ट देख ली होंगी मीडिया में। दोस्तों नमस्कार, मैं मनोज कुमार शर्मा Azad Hind Awaaz news के लिए। आखिर शिवसेना है क्या? शिव शिवाजी के नाम पर रखा गया एक वो नाम जो बाला साहब ठाकरे की कल्पना थी, परिकल्पना थी एक हिंदुत्व की, ऐसे हिंदुत्व की जिसमें सबको जगह थी। इसका मतलब ये नहीं था कि मुसलमानों के मतलब साथ उनकी हत्या कर दी जाए, उनको रहने ना दिया जाए, उनको बिल्कुल देश बाहर से कर दिया जाए। लेकिन इसको जानने के लिए आज हम बात करेंगे शिवाजी महाराज के बारे में, लेकिन उससे पहले आज बात करेंगे मुंबई में और महाराष्ट्र में हो रहे जो हालात हैं, राजनीतिक हालात, उनके बारे में। इसलिए भी बात करना जरूरी है राजनीतिक हालातों के बारे में, क्योंकि यहां पर जंग जो है आमने सामने आ गई है, जहां एक तरफ रात के अंधेरे में कुछ राज निकल करके आते हैं जिसमें दावा किया जाता है, आज तक के द्वारा खुलासा किया जाता है कि रात में amit shah और एकनाथ शिंदे की मुलाकात बड़ोदरा में होती है रातों रात, फिर दिल्ली जाती है फ्लाइट। कभी अंदाजा लगाया जाता है कि fadnavis के साथ हुई मुलाकात, कभी कुछ अंदाजे लगाए जाते हैं, कभी कुछ अंदाजे लगाए जाते हैं। लेकिन इतना तय है कि इस रिपोर्ट के बाद जो भारतीय जनता पार्टी ये कह रही थी कि हमारा कोई हाथ नहीं है, हम इन शिव सैनिकों के पीछे नहीं हैं, ये शिवसेना के आपस का मामला है, उस पर जो है राज खुल जाता है इन मीडिया रिपोर्ट्स के द्वारा। ये वही गोदी मीडिया है, या तो उसने लीक की है ये खबर जानबूझ करके ये बताने के लिए कि बीजेपी का खेल शुरू हो चुका है, और ये खबर तब आई है जब uddhavthackeray के शिवसैनिकों ने विद्रोह प्रदर्शन करने शुरू कर दिए। मतलब जब फटी तो आ गई याद, मतलब औकात।
शिवसेना के सैनिकों ने जिस तरह से बागी विधायकों के दफ्तरों, दुकानों पर हमला बोला है, हल्ला बोल बोला है, चेहरों पर कालिख पोती है पोस्टरों पर, उससे जो है शिव सैनिकों पर एक बार फिर बाला साहब ठाकरे के परिवार की पकड़ नजर आती है। यहां गोदी मीडिया चलाने को तो कुछ भी चलाता है, लेकिन ये रात के अंधेरे के राज जो हैं वाकई में हैरान कर देने वाले हैं कि कल रात की बात आज शाम खो-, खोली जाती है जब Sanjay Raut का एक बयान आता है और Sanjay Raut उस बयान में क्या बोलते हैं, छह रिजोल्यूशन पास होते हैं जिसमें बात होती है शिवसेना के जो प्रमुख हैं वो ये हैं, बागी विधायकों के खिलाफ कार्रवाई होगी। मतलब वो जो आपने होगा, जो देख लिया होगा टीवी चैनलों पर, मुझे रिपीट करने की जरूरत नहीं है, वो आप जानते हैं, ना डालने की जरूरत है। लेकिन मुख्य मुद्दे पर आऊंगा। जो मुख्य मुद्दा बना हुआ है, जो एक बयान Sanjay Raut का आता है और सीधे सीधे eknath shinde के गाल पर थप्पड़ मार देता है, उन नकली शिवसैनिकों के गाल पर थप्पड़ मार देता है, उन गद्दार महाराष्ट्र के बागी विधायकों के गाल पर थप्पड़ मार देता है जो सुपर पावर के नशे में विस्की पीकर के टुन होकर के घूमते हुए दिखाई देते हैं किसी ऐसी जगह जहां का एक video viral हो जाता है। Social media के Twitter पर Sanjay Raut कहते हैं, अगर लड़ना है चुनाव तो बाला साहब ठाकरे के नाम पर नहीं, अपने बाप के नाम पर चुनाव लड़ो, अपने नाम पर चुनाव लड़ो। बाला साहब ठाकरे जो थे uddhavthackeray के पिता थे, वो नाम उनका है, आपका नहीं। इलेक्शन कमीशन को चिट्ठी लिखी गई है कि बाला साहब ठाकरे का गलत इस्तेमाल या उनके साथ पोस्टर का इस्तेमाल ये बागी सैनिक नहीं कर पाएंगे। यह भी खबर चली कि ये दूसरी पार्टी बना रहे हैं, दूसरा दल बना रहे हैं जिसका नाम रखेंगे बाला साहब। आज तक की एक बहस में अंजना ओम कश्यप के साथ प्रियंका चतुर्वेदी बैठी हुई थी, जिन्होंने साफ-साफ कहा, जब प्रियंका चतुर्वेदी के सामने अंजना ओम कश्यप ने यह बोलना चाहा कि वो साहब बाला साहब ठाकरे, बोले उनके साथ बाला साहब ठाकरे का नाम मत जोड़िए। उसके बाद अंजना ओम कश्यप ने लाख कोशिश की कुछ कहलवाने की, वो बयान भी दिखाया Sanjay Raut का जिसमें उन्होंने बोला लड़ें तो अपने बाप के नाम पर चुनाव लड़ें। और आज Sanjay Raut जब ये बात बोली गई तब जो थी अंजना ओम कश्यप का चेहरा देखने लायक था। जो जवाब प्रियंका चतुर्वेदी की तरफ से आया तो बोले गलत क्या बोला, तो सही तो बोला। अगर उनकी कोई अचीवमेंट हो, लड़ना है तो अपने पिता या अपने नाम पर लड़ें, अलग पार्टी बना के लड़ें और इलेक्शन कराएंगे दोबारा। मेरी जो कल रात की खबर थी उस रात की खबर पर पक्की मोहर लगती हुई दिखाई दे रही है। सोलह लोगों को पार्टी से एक्सपेल किया जा रहा है, जबकि इन्होंने अपना खेल चलना शुरू कर दिया। भारतीय जनता पार्टी ने, राज्यपाल और इलेक्शन कमीशन ने भी अपना खेल चलना शुरू कर दिया है। गंदी राजनीति की शुरुआत भी देखिए कि किस तरह से होती है। एक प्रधानमंत्री मोदी, एक गृह मंत्री अमित शाह, जो आज मोदी जी के खिलाफ सुप्रीम कोर्ट के फैसले को लेकर के बड़ी बड़ी डींगे हाँकते हैं, वो कहते हैं कि साहब एहसान जाफरी की हत्या और मैडम जाफरी ने जो केस किया था और मोदी जी ने कितना कुछ सहा है, कितना कुछ भुगता है। गृह मंत्री जी आज ऐसा बोल रहे थे अमित शाह साहब। तो अमित शाह साहब से मैं पूछना चाहूंगा कि जो आप सीएए और ये दुनिया भर के बिल लाए थे और किसानों के जो सारे काम आए थे, इनमें कितने बेगुनाह मुसलमान लोगों को आपकी पुलिस ने जेल में डाला हुआ है, उसके खिलाफ बोलेंगे क्या? क्यों? सत्ता आपकी है, पावर आपकी है, लेकिन जकिया जाफरी के केस के बाद आप तीस्ता सीतलवाड़ को गिरफ्तार कर लेते हो, एक आईएएस को भी गिरफ्तार कर लेते हो, सुप्रीम कोर्ट आदेश दे देता है। एक एसआईटी की रिपोर्ट जो पेश की गई थी वो नहीं मानी जाती, लेकिन ये एसआईटी की रिपोर्ट मान ली जाती है। चलो भैया, सुप्रीम कोर्ट माई बाप है, उससे ऊपर कोई नहीं है, हम भी सम्मान करते हैं, सर झुका करके जो फैसला आया बहुत बढ़िया आया। ये कांग्रेस सरकारों की गलती थी कि उन्होंने तेजी से मतलब सुनवाई नहीं कराई। मोदी जी देखो कितने स्मार्ट निकले, सुनवाई भी हो गई, अलग अलग भी हो गए, जज लोया लोया बन जाते हैं वरना जज आजकल। लेकिन बात कर रहे हैं शिवसेना की, शिवसेना की बात से नहीं हटेंगे। और जहां पर Sanjay Raut के बयान के बाद जो था तीव्र प्रतिक्रियाएं, क्योंकि Sanjay Raut ने यह भी कह दिया था कि शिव सैनिक आए थे सांगली से, वो कुछ का कुछ कर सकते हैं, हम जिम्मेदार नहीं हैं। उसके बाद कुछ असंतोष शिवसेना के कार्यकर्ताओं में फैल गया और उसके बाद जो था वो थोड़ा सा भावनाओं में भटक गए। लेकिन मैं आ रहा हूं उस बात पर कि जो सियासत चली जा रही है और जो चीज़ करने वाले भारतीय जनता पार्टी के जो पॉइंट्स हो सकते हैं आने वाले टाइम में, जो काम कर सकते हैं, या तो वो आज राज्यपाल का कोई ऑर्डर आज रात ही पास हो जाएगा, क्योंकि गुपचुप मुलाकात कल रात हो जाती है, मीडिया उसको लीक नहीं करता है। मीडिया जब लीक करता है जब Sanjay Raut का एक कड़ा बयान आ जाता है, उसके बाद ये खबर लीक होती है। अब आज रात ही खेला हो जाएगा या कल रात तक खेला हो जाए, क्योंकि भाई चार चार फ्लाइट हैं और दुनिया भर की ये चीज़ें आपने रिपोर्ट देख ली होंगी, मीडिया में चल रही हैं, वो आपको पता होगा, उनको यहाँ टाल करके समय बर्बाद नहीं करना चाहूँगा। लेकिन ऐसा नेता जो अपने आप को बोल रहा है कि बाला साहब का ठाकरे का सच्चा सिपाही हूँ, ऐसे नेता को कुछ पत्रकार जब कुछ वो थोड़ा सा थका हुआ मांदा होकर के थका मांदा दिखाई दे रहा है और वो video viral हो रहा है, तो उसमें लगता है कि शिवसैनिक नहीं हो सकते, ऐसे कायर शिवसैनिक नहीं हो सकते और बाला साहब ठाकरे के नाम के पीछे छुपने की कोशिश करते हैं। एकनाथ शिंदे के बेटे का भी बयान आता है कि सारे लोग इकट्ठे हो जाएंगे, हम आएंगे वापस तो अयोध्या जाएंगे। भाई आज एक बड़ा एक स्ट्रेटेजिक क्वेश्चन था जो एक बहस में चल रहा था, सुना और उदित राज ने नहीं, मेरे ख्याल से प्रियंका चतुर्वेदी ने जवाब दिया था उसका। प्रियंका चतुर्वेदी के सामने अंजना ओम कश्यप बोल रही थी कि उनको अयोध्या जाने से रोक दिया था, तो प्रियंका चतुर्वेदी बोली कि अयोध्या जाने से रोक दिया था तो बिना बताए तो ये वहाँ चले गए गुवाहाटी, तब क्यों नहीं रोका शिवसेना ने? जवाब वाजिब था। जो झूठी खबरें और एक झूठा एक आंकड़ा और झूठी तस्वीर गढ़ने की कोशिश की जा रही है शिवसेना की, वो वाकई में शर्मनाक है। वो ऐसी पार्टी के द्वारा जो सर्वशक्तिमान है, सुपर पावर है, सुपर पावर का खेल है, ये तो समझ में आ गया। क्योंकि जब Sanjay Raut का बयान आया तब उसके बाद खबर आई कि amit shah से मिले थे या किससे मिले थे, क्या क्या नहीं हुआ था। लेकिन दोस्तों, क्या आपको लगता है कि आप अपने विचार दीजिए, मेरे, मेरा एंगल यह है कि यहां पर जो है जिस तरह से शिवसेना पर अटैक हुआ है भारतीय जनता पार्टी का, चुनाव होंगे और चुनाव में भारतीय जनता पार्टी एकदम स्वीप कर जाएगी, साफ हो जाएगी और इन विधायकों का कोई नाम लेवा नहीं बचेगा। क्योंकि जब दर्द देता है ना तो वही दर्द देता है जो आपने अपने दिल के पास जेब में रखा होता है, और जेब में रखा हुआ वो eknath shinde जिसको सम्मान दिया उद्धव साहब ठाकरे ने, उसी ने पीठ में छुरा घोंपा। गद्दार हिंदुओं में ही होते हैं। और आज जिस शिवाजी सेना की बात कर रहे थे ना, तो शिवाजी की सेना में मैं आपको बता दूं, शिवसेना, शिवा, दिलचस्प बात यह थी कि शिव, शिवाजी की सेना में जो थे, उनकी जल सेना के जो अध्यक्ष थे वो थे सिद्धि संबल नाम के मुसलमान, और बड़ी संख्या में मुस्लिम सिद्धि थे। एक बटा तीन, थर्टी परसेंट की भर्ती थी मुसलमानों की। गुप्तचर पर, गुप्तचर जो मंत्रालय था शिवाजी महाराज के ज़माने में जो, और उसका जो हेड था वो मदारी बेहतर, मतलब हेड जो था वो मुसलमान था। और आप बड़ी औरंगजेब की सेना का नेतृत्व राजा, राजा जयसिंह के हाथ में था जो कि राजपूत थे, और शिवाजी आगरा के किले में जब नज़रबंद थे और जब निकल के भागे तो एक मुसलमान ने उनकी सहायता की थी। शिवाजी सभी धर्मों का सम्मान कर, करते थे। उन्होंने हजरत बाबा याकूत थोरवाल को जीवन पर्यंत पेंशन देने का आदेश दिया था और उन्होंने फादर एम्ब्रोज की उस समय मदद की जब गुजरात में स्थित उनके चर्च पर आक्रमण हुआ था। शिवाजी महाराज को केवल हिंदुओं के दायरे में समेट देना उनके चरित्र के साथ नाइंसाफी होगी। शिवाजी तो शिवाजी थे और शिवाजी के नाम पर रखा गया नाम शिवसेना, नाम शिवसेना है। वो बाला साहिब ठाकरे थे जो गांधी जी की तरह एक गाल पर थप्पड़ पड़ने के बाद दूसरे गाल के थप्पड़ का इंतजार नहीं करते थे। एक गाल पर थप्पड़ पड़ गया तो बस कूटो। कांग्रेस की यही कमजोरी है, कांग्रेस को थोड़ा सा सीख लेना चाहिए। नमस्कार, जय हिंद दोस्तों।